Hi everyone, this is Nivedita और आज के इस video में हम बात करने वाले हैं LATER और LATTER के बारे में। इन दोनों शब्दों की स्पेलिंग में भी डिफरेंस है, प्रोनाउंसिएशन में भी डिफरेंस है और यूजेज में भी डिफरेंस है। ज़्यादातर लोगों ने पहला वाला शब्द सुना होता है, सेकंड वाला सुना होता है या नहीं, बट इसके यूजेज को लेकर काफ़ी लोग कंफ्यूज रहते हैं। तो आइए आज हम क्लियर करते हैं। जो LATER होता है इसका मतलब होता है बाद, वहीं LATTER का मतलब भी बाद ही होता है, बट दोनों में डिफरेंस है। जो L A T E R LATER होता है ये टाइम के रिस्पेक्ट में बाद बोलने के लिए हम यूज़ करते हैं, बट जब हमें पोजीशन के रिस्पेक्ट में बात करनी हो तब हम लगाते हैं LATTER। और पोजीशन भी कौन सा, जब दो में से हम सेकेंड वाले की बात कर रहे हों। रिमेंबर ये दो की ही बात कर सकता है, उसमें से जो बाद वाला होगा, it can be person, it can be thing, उसके लिए हम लगाते हैं LATTER। ध्यान रखिए ये LATTER है, L A double T E R, letter नहीं है जिसका मतलब पत्र या चिट्ठी भी होता था या अक्षर भी होता था। Here we are talking about LATER and LATTER। Example देखते हैं। अक्सर हम फ़ोन पर बात करते वक्त लोगों से कह देते हैं कि I will talk to you LATER। तो वो जो हम LATER बोल रहे होते हैं कि मैं तुमसे बाद में बात करूँगा, वो कौन सा होता है, L A T E R वाला। वहीं अगर हम आपसे कह दें कि ऑफ द टू ब्रदर्स, दोनों भाइयों में से, कौन दोनों भाई, अरुण एंड वरुण, इन दोनों भाइयों में से जो बाद वाला है वो ज़्यादा इंटेलिजेंट है। तो कौन ज़्यादा इंटेलिजेंट है, दैट इज़ वरुण। तो जब दो की बात हो रही हो और दो में से हमें जब बाद वाले की बात करनी हो, दैट मीन्स सेकंड वाले की बात करनी हो, तब हम लगाते हैं L A double T E R। That means LATER use होता है टाइम के रिस्पेक्ट में और LATTER यूज़ होता है पोजीशन के रिस्पेक्ट में। तो आइए अब इस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस लगा लेते हैं। So the first sentence is they dash regretted that they had not chosen to eat the cake. मतलब वो ये कह रहा है कि उन्होंने बाद में रिग्रेट किया था। अब बाद में रिग्रेट किया था मतलब टाइम के रिस्पेक्ट में बात हो रही है, क्योंकि यहाँ पोजीशन का तो जिक्र नहीं चल रहा। That means it should be L A T E R LATER, कि they LATER regretted. Next sentence पे आते हैं। The dash part of the movie was very interesting. अब यहाँ बोल रहे हैं कि मूवी का जो बाद वाला पार्ट था दैट वाज इंटरेस्टिंग, मतलब मूवी के दो पार्ट्स थे, उसमें से जो बाद वाला पार्ट था दैट वाज इंटरेस्टिंग। तो यहाँ से जो पार्ट है वो बता रहा है कि हम किसी न किसी चीज़ के हिस्से की बात कर रहे हैं, और हिस्सा मतलब पहला और दूसरा रहा होगा, तो जो दूसरा हिस्सा था दैट वाज इंटरेस्टिंग, तो दूसरे के लिए हम यहाँ पे लगाएंगे L A double T E R LATTER। Next पे आए, five years dash they became rich, पाँच साल बाद वो रिच हो गए। तो जो बाद है वो टाइम के रिस्पेक्ट में है, बट ऑब्वियस है, तो it should be L A T E R।
Next one, I have fans on both Instagram and Facebook, but I have more fans on the dash. मतलब मेरे फैंस दोनों पर हैं, इंस्टाग्राम पे भी और फेसबुक पे भी, बट मेरे ज़्यादा फैंस बाद वाले पे हैं। अब वो बाद हम किससे कहेंगे? LATTER, L A double T E R से, क्योंकि यहाँ पे हम दो में से बात कर रहे हैं, इंस्टाग्राम और फेसबुक में से, तो जो बाद वाला है that should be with L A double T E R. अगला देखें, a few weeks dash I will go to Mumbai. तो कुछ हफ्तों बाद मैं मुंबई जाऊंगा या जाऊंगी, तो वो जो बाद है वो टाइम के रिस्पेक्ट में है, तो आंसर होगा आपका LATER। And the last one is he had the option of car और bike, he chose the dash. तो उसके पास दो ऑप्शन थे, या तो कार या तो बाइक, उसने बाद वाला चूज़ किया। तो जब दो की बात कर रहे होते हैं और उसमें से हमें बाद वाला कहना हो तो वो हम कहते हैं L A double T E R से। आई होप आपको LATER और LATTER का डिफरेंस समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thanks for watching.